बाली जिसके लाल लट लाम है उसका सूरज लट है चुटी मम्मा भया पिर से रेड हो गए अब क्या होता हूँ ऐसे ही है सूरज गुस्से में लाल नहीं आग का गुला हो जाता है ये कहानी है गर्म सूरज के उसकी गर्मी से परेशान उसके अपनों की ये कहानी है इस गर्म शरीर के थंडे सपनों के एक कोई से नहीं खेल पाया मेरा बच्चा बंगल यान पर बैटके थर्टी पराया है ये एलियन बाल देखे इसके लाल मासून सूरज अपनी गर्मी से अंजाना था आइसक्रिम खाने के लिए दिवाना था सौफ्टी पकरता तो जल जाती और दूद की कुलफी बिगल जाती घर की चीजों में भी गर्मी दिखती रही पेरेंट्स की टेंशन बढ़ती रही पर भई होसला तो रखना था भई बच्चा भी तो अपना था ठंडे को गरम करना बाल्टी के पानी को बॉल करना बहन के बालों को स्ट्रेट करना और कभी-कभी मस्ती में डेर डेविल बनना फेस पे कलन के खेत की मुलतानी मिट्टी हेड पे बच्चन की दुकान का धंडा थे पीट पे शारुक का कूल-कूल पाउडर भी उड़ गया और मुन्ना बरव बीपो का आइडिया भी भाब बन गया माबाप ने क्या-क्या नहीं किया मंदिर की घंटी, चर्क में फादर बंटी, गुर्दवारे की सीडियां और दरगा की कवालियां पर सूरज, जों कत्यो रहा मिया बस, अब लांस रिजोर्ट है इसकी शादी शायद इसी से इसी गर्मी निकल जाए लड़की के घर चाय की चुस्की चल रही थी सूरज मुखी शर्माते होए भजिया तल रही थी इतने में लड़की के पपा छिलर जी बोले चक्रुवर्ती जी ने किया साइलेंट मोड जिलर फैमली के सामने की सूरज की गर्मी दाउनलोड सुनकर जिलर जी फिर से बोले बस, इतनी सी बात बेटा सूरज मुखी, अनुस तो का मूँ मिठा कर आओ भाई सूरज मुखी जट से कुलफी ले आई, एके करके सब को थमाई बट इस बार सूरज की कुलफी ना पेगल पाई और ये देख छुटकी चिल्लाई ममा, भया ठीप हो गए रिष्टा पक्का हो गया, सूरज वाकरी चंगा हो गया इस तरह हमारी ठंडी गरम स्टोरी का हैपी एंड हो गया